में पहाड़ों पर बर्फबारी से मैदानी इलाकों में भी ठंड बढ़ गई है। बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री धाम में जमकर बर्फबारी हुई है, जिससे स्थानीय लोगों की परेशानी भी बढ़ गई है। वहीं बर्फबारी से पर्यटकों के चेहरे जरूर खिल उठे हैं। पहाड़ों पर हुई बर्फबारी से मैदानी इलाकों में भी पारा लुढ़क गया है। पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी का असर दिल्ली एन सी आर में भी देखने को मिल रहा है। दिल्ली एन सी आर में भी कई इलाकों में सुबह बारिश के साथ ओले भी गिरे हैं, जिससे ठंड में इजाफा हुआ है। मौसम विभाग की अगर माने तो कई इलाकों में दिन में ही बादल छाए रहेंगे। तो दो तस्वीरें आपके सामने, पहली तस्वीर Uttarakhand की पहाड़ी राज्य की, जहां पर चारों धामों में बर्फबारी देखी गई है। पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी देखने को मिली, माइनस में टेम्परेचर जा पहुंचा है और असर इसका मैदानी इलाकों में भी देखा जा सकता है। दूसरी तस्वीर दिल्ली एन सी आर की, जहां बारिश के साथ ओलावृष्टि भी हुई है। तो पहाड़ों पर बर्फबारी और मैदानी इलाकों में भी असर इसका सीधा तौर पर देखा जा सकता है। और हमारे साथ अलग अलग जगहों से हमारे संवाददाता भी जुड़ गए हैं, उनका हम रुख करेंगे। नोएडा से मेरे साथ पवन जुड़ गए हैं, इसके अलावा Uttarakhand की राजधानी Dehradun से मेरे साथ कुलदीप जुड़ गए हैं, वहीं दिल्ली से हमारे साथ शरद जुड़ गए हमारे संवाददाता। तीनों का रुख करेंगे एक एक करके। सबसे पहले दिल्ली का हालचाल जान लेते हैं। शरद, चूंकि ऐसा देखने को मिलता है अमूमन कि जब शोएब हमारे साथ जुड़ गए, माफ कीजिएगा शोएब, ऐसा देखने को मिलता है कि जब पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी होती है तो सीधे तौर पर असर मैदानी इलाकों में भी देखने को मिलता है। दिल्ली एन सी आर का अभी मौसम का मिजाज किस तरह का और प्रदूषण से कितनी राहत मिली है बारिश की वजह से दिल्ली वासियों को?
देखिए अंजलि, इस बारिश का शायद इंतज़ार था क्योंकि हम देख रहे थे काफ़ी जो पोल्यूशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ था दिल्ली और एन सी आर में। और कल शाम के वक्त जब बारिश की शुरुआत हुई, कल शाम भी हुई थी क्योंकि बारिश और कई जगहों पर ओले भी पड़े थे, लेकिन जो रात के वक्त और सुबह सवेरे जो बारिश हुई उसकी वजह से दिल्ली का जो मौसम है वो काफ़ी सुहाना हो चुका है। मैं पार्लियामेंट के बिल्कुल बाहर मौजूद हूँ विजय चौक पर, और यहाँ अगर बात की जाए तो हवाएं तो काफ़ी तेज़ चल रही है, कल से ही बहुत ज़्यादा तेज़ हवाएं चल रही है, लेकिन एक जो ठंड है, एक कहे कि गुलाबी ठंड, उसकी शुरुआत हो गई है। हालांकि दिसंबर भी बिल्कुल नज़दीक है, दो दिनों के बाद दिसंबर की शुरुआत हो जाएगी और इसलिए कम से कम दिल्ली के लोगों के लिए थोड़ी राहत ये मौसम लेकर आया, हम ये कह सकते हैं। ठंड की शुरुआत यहाँ पर हो चुकी है क्योंकि चाहे जम्मू कश्मीर हो, हिमाचल प्रदेश हो और Uttarakhand के जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पर तेज़ बर्फबारी हुई है। और मौसम विभाग ने पहले ही कहा था कि दिल्ली में इसका साफ तौर पर असर दिखेगा। और कल भी, क्योंकि आज अगर बात की जाए तो दिल्ली के कुछ इलाकों में छिटपुट और बारिश हो सकती है और कल भी इसी तरह का मौसम रहेगा, ये भी मौसम विभाग का अनुमान है। तो कुल मिलाकर पोल्यूशन से थोड़ी राहत और इसके साथ साथ एक सर, सर्दी की इस तरह से शुरुआत दिल्ली में हो चुकी है, लोगों के गर्म कपड़े निकल गए हैं, तो दिल्ली वासियों के लिए तो कम से कम ये थोड़ी राहत है आज के दिन। और तेज़ हवाएं कल से ही चल रही है और ये भी उम्मीद है कि आज भी, क्योंकि दिन भर मौसम विभाग का ये कहना है कि तेज़ हवाएं चलेगी, टेम्परेचर गिरा है दिल्ली का, और दिल्ली के लोग कम से कम ऐसे मौसम के लिए थोड़ा तरसते नज़र आते हैं, क्योंकि दिसंबर और जनवरी ही दो ऐसे महीने ज़्यादातर होते हैं जहां जब ठंड होती है दिल्ली में ज़्यादा, ये माना जाता है।
हम्म हम्म
तो कम से कम नवंबर के आखिर में जो ये शुरुआत हुई है एक तरीके से ठंड की, तो ये कहा जा सकता है कि मौसम अच्छा है अभी फ़िलहाल, और पोल्यूशन से भी थोड़ी राहत दिल्ली के लोगों को मिली है। अंजलि।
बिल्कुल शोएब, आप बने रहिए हमारे साथ, लौटूंगी आपके पास मैं एक बार फिर से। नोएडा से मेरे साथ पवन जुड़े हैं, पवन का अब हम रुख करेंगे। पवन, कई दिनों के बाद दिवाली से ही मौसम हम देख रहे हैं दिल्ली एन सी आर का किस कदर गैस चैम्बर में पूरा जो माहौल है वो तब्दील हुआ। अब बारिश के बाद आबो हवा बदली है, यहाँ पर किस तरह का नजारा देखने को मिल रहा है? नोएडा की अगर हम बात करें, कितनी राहत प्रदूषण से मिली है नोएडा वासियों को भी?
आ, बिल्कुल देखिए अंजलि, आपने बिल्कुल सही कहा कि एक गैस चैम्बर के रूप में दिल्ली एन सी आर और ख़ास तौर से गौतम बुद्ध नगर पूरी तरीके से तब्दील हो गया था और यहाँ जो भी लोग घर से बाहर निकल रहे थे उनका जीना बुरी तरीके से मुहाल हो चुका था। चेहरे पर अगर मास्क लगाकर वो नहीं निकलते थे तो कहीं ना कहीं पॉल्यूशन का वो शिकार हो रहे थे और बहुत सारी बीमारियां भी उन्हें पकड़ रही थी। लेकिन अगर बीते दो दिनों की बात करें तो तेज़ हवाओं ने उस पॉल्यूशन के असर को काफ़ी ज़्यादा कम कर दिया है। और अगर गौतम बुद्ध नगर की स्पेशली बात करें तो यहाँ पर ए क्यू आई जो है वो काफ़ी नीचे आ चुका है। आज जिस तरीके से कल बीते कल की बात करें, गाज़ियाबाद में बारिश हुई, ओले पड़े और साथ साथ नोएडा में भी हल्की फुल्की बारिश हुई थी। आज जो है मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार नोएडा में आज बहुत तेज़ बारिश हो सकती है। साथ साथ जो पारा जो मैक्सिमम मिनिमम पारा बाईस और तेईस डिग्री रहता था वो कहीं ना कहीं पंद्रह डिग्री तक नीचे आ जाएगा। और पंद्रह डिग्री तक नीचे आने का मतलब है कि अच्छी खासी जो ठंड है वो पड़ना शुरू हो जाएगी। और सबसे बड़ी बात है कि आ, जो मैक्सिमम पारा है वो इक्कीस से बाईस तक जाने की उम्मीद है।
हम्म
यानी कि ये माना जा सकता है कि पूरी तरीके से जो ठंड है उसका आगाज़ कहीं ना कहीं आज से हो गया है। और यहाँ की कुछ तस्वीरें भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि देखिए जिस जगह पर मैं खड़ा हूँ नोएडा में आ, सेक्टर तिरानवे के आसपास, आप देखिए कि आ, मौसम जो है काफ़ी खुला हुआ है।
जी
और सबसे बड़ी बात है कि इससे पहले जब हम लोगों ने अपने दर्शकों को टीवी स्क्रीन्स पे आ, कुछ दिन पहले जो तस्वीरें दिखाई थी उसमें साफ था कि पूरी तरीके से पूरे एटमॉस्फेयर को आ, जो स्मॉग था उसने पूरी तरीके से ढक रखा था।
हम्म
और देखिए आप आ, कितनी तेज़ हवाएं चल रही हैं, पेड़ हिल रहे हैं, इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि काफ़ी तेज़ हवाएं हैं।
हम्म
यानी जो एयर पॉल्यूशन था वो पूरी तरीके से अब हटता नज़र आ रहा है और लोगों को किसी तरीके की कोई दिक्कत नहीं हो रही है। अब जो चेहरे पे मास्क लगाए लोग दिखते थे ज़्यादातर, उन उन लोगों में काफ़ी कमी आई है। और एक उम्मीद है अब लोगों में कि जो ठंड की ठंड का आगाज़ है वो कहीं ना कहीं कल से जिस तरीके से दिल्ली एन सी आर में बारिश हुई थी उसके बाद ठंड का आगाज़ शुरू हो गया।
हम्म
आज पारा गिरना शुरू हो गया है और आ, मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार आज जो तेज़ बारिश हो सकती है उसके बाद आ, कहीं ना कहीं पूरी तरीके से आ, दिल्ली एन सी आर वाले ठंड का जो लुत्फ है वो उठा सकेंगे और सबसे बड़ी बात है कि पॉल्यूशन भी पूरी तरीके से मिट जाएगा।
हम्म
जी।
बिल्कुल पवन, लौटूंगी आपके पास, कोशिश कीजिएगा कुछ लोगों से अगर आप बातचीत कर सकें। Dehradun से कुलदीप है मेरे साथ। कुलदीप, सुबह की तस्वीरें भी दिखाई थी आपने, उस वक्त बारिश हो रही थी सात साढ़े सात बजे के आसपास। अभी किस तरह का मौसम, क्या अभी भी बारिश या फिर बारिश थमी है कुछ देर के लिए?
देखिए, फिलहाल अभी तो बारिश थमी है, लेकिन रुक रुक कर जो बारिश का सिलसिला है वो जारी है। सुबह जिस तरीके से देखने को मिला था कि रुक रुक कर बारिश हो रही थी, फिलहाल इस वक्त बारिश थमी है, लेकिन जिस तरीके का मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जताया है, आज मौसम का बदलाव मिजाजी देखने को मिलेगा। मैदानी इलाकों में इस तरह की बारिश देखने को मिलेगी, हालांकि तेज बारिश नहीं है, हल्की हल्की बारिश देखने को मिलेगी, रुक रुक कर बारिश होगी और जो ऊंचाई वाले क्षेत्र है पहाड़ के, वहां पर बर्फबारी होगी। एक तरीके से देखें तो जो चार धाम है, चार धाम ने बर्फ की चादर ओढ़ ली है। इसके अलावा और भी जो अधिक ऊंचाई वाले पर्यटक स्थल है वहां पर भी बर्फबारी हुई है, अच्छी खासी बर्फबारी हुई है। औली जैसे जो पर्यटक स्थल है वहां पर बर्फबारी हुई है। तो ऐसे में पर्यटकों के लिए जो Uttarakhand खासतौर से बर्फबारी का लुत्फ उठाने के लिए इस वक्त आना चाहते हैं, उनके लिए मौसम बेहद खुशगवार हो गया है। वो जो पर्यटक हैं वो पहुंच रहे हैं और इस मौसम का लुत्फ उठाने के लिए आ रहे हैं। लेकिन साथ ही में जिस तरीके से दिल्ली के लिए तो राहत की खबर जरूर है, वहां पर पॉल्यूशन से कुछ राहत जरूर मिली है, लेकिन Uttarakhand के जो ऊंचाई वाले क्षेत्र हैं, दुर्गम क्षेत्र हैं, वहां लोगों की आफत इससे जरूर बढ़ेगी, मुश्किल जरूर बढ़ेगी, क्योंकि पहाड़ में अगर बर्फबारी होती है तो तमाम तरह की दिक्कतें भी सामने पेश आती हैं।
हम्म
मौसम पर्यटन के लिहाज से तो बेहद खूबसूरत होता है, अच्छा होता है, लेकिन लोगों की दिक्कतें भी इससे बढ़ती हैं। तो कोशिश ये भी सरकार की तरफ से अब व्यवस्था बनेगी कि जहां पर भी अगर बर्फबारी के कारण से रोड ब्लॉकेज होते हैं या लोगों को विद्युत इलेक्ट्रिसिटी से संबंधित या पानी से संबंधित कोई दिक्कतें आती है तो कम से कम लोगों को राहत भी मिले। लेकिन ये अच्छी बात है कि नवंबर के महीने में दूसरी बार अच्छी खासी बर्फबारी इस वक्त पड़ी है, तो मौसम भी ठंडा हो गया है और तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है। खासतौर से अगर पहाड़ी क्षेत्रों की करें तो वहां पे जो टेम्परेचर है वो काफी गिरा है। जो हाई एल्टीट्यूड्स में और ज्यादा क्षेत्र है या फिर चारधाम की बात कर लें, वहां पर का टेम्परेचर माइनस में चला गया है। तीन से चार फीट की बर्फबारी हुई है, कहीं इससे और ज्यादा बर्फ देखने को मिली है।
हम्म
और मैदानी इलाकों में इसका ये असर दिखा है कि जो बारिश हुई है उसने तापमान को और नीचे गिरा दिया है, तो ठंड का एहसास भी लोगों को होने लगा है। और मौसम विभाग ने आज भी पूर्वानुमान जताया है कि कुछ क्षेत्रों में, कुछ जिलों में इसी तरीके की बारिश और बर्फबारी देखने को मिलेगी और ओलावृष्टि भी हो सकती है। इस बात का भी मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जताया है। जी।
जी शोएब मेरे साथ दिल्ली से जुड़े, कुलदीप आप बने रहिए। शोएब, हवा जो है गुणवत्ता में सुधार हुआ है दिल्ली एन सी आर की, पिछले कई दिनों से परेशानी लोगों के सामने थी। पूर्वानुमान क्या है मौसम विभाग का और अभी अगले कितने दिनों तक मौसम इसी तरह का बना रहेगा?
देखिए, मौसम जो विभाग है उसकी अगर पूर्वानुमान की बात करें तो उसका ये कहना है कि अब दिल्ली में कम से कम आने वाले कुछ दिनों तक स्मॉग नहीं होगा, बल्कि कोहरे की चादर दिल्ली और एन सी आर अगर ओढ़ ले तो इसमें कोई हैरानी नहीं होनी चाहिए। तो स्मॉग से कम से कम राहत मिलेगी दिल्ली एन सी आर को, जिस जिस तरह का जो पोल्यूशन था बहुत ज़्यादा, उससे कम से कम राहत मिलेगी। और ये अंजलि, आप भी जानते हैं कि दिल्ली एन सी आर में तो लोग चाहते हैं कि कम से कम ठंड हो, तरस जाते हैं ठंड के लिए।
हम्म बिल्कुल।
इतनी गर्मी होती है दस महीने तक ही आ, कि कम से कम इस तरह का जो मौसम है वो बड़ी राहत देता है दिल्ली के लोगों आ, के लिए। हम ये देख रहे थे सुबह से ही जब मैं आया तो इंडिया गेट के आसपास, क्योंकि जो लुटियन जोन का जो इलाका है, हालांकि पार्लियामेंट इन दिनों चल रहा है, बड़ी सुरक्षा व्यवस्था है, तो कई जगहों पर विजय चौक के आसपास पुलिस बैरिकेड्स लगा देती है या लोगों को आने से रोकती है ताकि आ, किसी तरह की जो सांसद है उनको दिक्कत ना हो आने जाने के लिए।
हम्म
लेकिन आ, जो इंडिया गेट का जो इलाका है पूरी तरीके से राजपथ है, सुबह से ही लोग आना यहाँ से शुरू हो जाते हैं जब इस तरह का मौसम होता है। और आज भी इसी तरह का मौसम है, तो सुबह से ही कई ऐसे लोग हैं जो बाहर से आते हैं घूमने के लिए इंडिया गेट पर, और इस तरह का मौसम यकीनन उन्हें एहसास कराता है कि वाकई दिल्ली भी एक जगह इस, इस तरह की है कि बड़ी खूबसूरत यहाँ पर लगती है, और जब मौसम अच्छा हो जाता है तो उसका मज़ा दोगुना हो, हो जाता है।
हम्म
तो दिल्ली के लिए कम से कम या एन सी आर के लिए ये मौसम अच्छा है, लोग इसका लुत्फ़ भी उठा रहे हैं। और अच्छा है कि गर्मी से एक तरीके से अब गर्मी, हालांकि कई कई दिनों से हम देख रहे थे कि अच्छी ठीक ठाक ठंड थी, लेकिन इस बारिश के बाद या कल से जिस तरह से कल कई जगहों पर ओले गिरे और सुबह के वक्त भी बारिश हुई, उसके बाद यकीनन ठंडक बढ़ गई है।
जी
और उम्मीद ये करनी चाहिए कि अब जो एक ठंड है उसकी शुरुआत हो गई है दिल्ली में।
हम्म
दिसंबर में भी ये बढ़ेगी और जनवरी का महीना यकीनन पूरा ठंड का रहता है, तो दो तीन महीने तक अब अच्छा मौसम दिल्ली का कम से कम ठंडा रहेगा और लोग इसका लुत्फ उठाएंगे।
हम्म
अंजलि।
चलिए, तो दिल्ली वालों के लिए ये राहत की और अच्छी खबर है। कुलदीप, जब Uttarakhand का मौसम बदलता है, चाहे बरसात का मौसम आए या फिर सर्दियों का, तो वहां के लोगों के सामने परेशानी भी उतनी ज्यादा बढ़ जाती है। हालांकि व्यापारी जरूर खुश होते हैं, सैलानी दूर दराज से पहुंचते हैं मौसम का लुत्फ उठाने के लिए, लेकिन वहां जो लोग रहते हैं उनके सामने परेशानी बहुत ज्यादा हो जाती है। अब पहले से जब पता है कि मौसम बदल रहा है, जो परेशानियां रहती हैं उनसे निपटने के क्या तैयारी इस बार प्रशासन की नजर आ रही है?
बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं कि अगर बर्फबारी होती है तो इसका मज़ा उठाने के लिए, इसका लुत्फ उठाने के लिए जो पर्यटक हैं वो भी Uttarakhand पहुंचते हैं। ये मौसम एक तरीके से अगर व्यावसायिक दृष्टि से देखा जाए या टूरिज्म के हिसाब से देखा जाए तो यहाँ के जो भी व्यवसायी हैं या टूरिस्ट सेक्टर से जो भी लोग जुड़े हुए हैं उनके लिए तो बहुत बेहतर मौसम रहता है। लेकिन जो आम लोग हैं उनकी दुश्वारियां भी बढ़ती हैं, उनकी परेशानियां भी बढ़ती हैं, क्योंकि अक्सर जब ये शीतकाल होता है, बर्फबारी का सीजन होता है, तो बहुत सी दिक्कतें भी इसमें आती हैं। बड़ी दिक्कतें होती हैं कि पहाड़ के ऐसे क्षेत्र भी है, दुर्गम वाले क्षेत्र हैं जहां पर ज़्यादा स्नोफॉल होता है तो वहां पर रोड ब्लॉकेजेस होते हैं और ये जो रोड ब्लॉक्स होते हैं कई कई दिनों के लिए होते हैं। तो ऐसे में अब गवर्नमेंट को भी ये कोशिश करनी होगी कि कहीं पर भी कोई जो रास्ता है वो तकरीबन अगर बर्फबारी ज़्यादा होती है तो ज़्यादा दिनों के लिए बंद ना रहे, यानी ये पूरे इंतजाम किए जाएँ कि रास्ता जल्द से जल्द खुले ताकि आवाजाही सुनिश्चित हो सके, लोगों को जो लोगों को किसी तरह की इसमें दिक्कत ना हो सके। दूसरा सबसे बड़ी दिक्कत पानी की भी हो जाती है, पेयजल की दिक्कत होती है, बिजली की दिक्कत होती है, क्योंकि जो लाइनें हैं वो एक तरीके से चोक हो जाती हैं। ऐसे में लोगों को पेयजल कैसे मिल पाएगा, उस तरह की दिक्कतें बढ़ती हैं। दूसरा बिजली की बात करें, अगर ज़्यादा बर्फबारी होती है तो उस कारण से विद्युत आपूर्ति पर भी इसका सीधा सीधा असर पड़ता है। तो इसमें गवर्नमेंट को भी अब इसके लिए पूरी तरीके से तैयार होना पड़ेगा। और क्योंकि इस वक्त नवंबर का महीना है, नवंबर अंत चल रहा है और इस बार नवंबर में पहले ये दूसरे टाइम की बड़ी ज्यादा बर्फबारी है जो देखने को मिली है। तो अभी दिसंबर का महीना है, जनवरी का महीना भी अभी बाकी है, तो ऐसे में सरकार को पर्याप्त इंतजामात भी करने होंगे, तैयारियां भी करनी होंगी। मैदानी क्षेत्रों की बात करें तो यहाँ रात्रि के वक्त अलाव की व्यवस्थाएं भी करनी होंगी और जो भी इंतजामात सर्दी से निपटने के लिए करने हैं या फिर आम लोगों को इससे दिक्कत ना हो उसके लिए जो भी व्यवस्थाएं करनी है वो अब करनी होगी, क्योंकि नवंबर आखिरी में अच्छी खासी बर्फबारी पहाड़ में देखने को मिली है और अब दिसंबर और जनवरी का जो महीना है वो बाकी है।
हम्म
जी।
बिल्कुल शोएब, अभी दो से तीन दिन और है नवंबर के महीने में, दिसंबर और जनवरी में क्या हाल होंगे ये सोच पाना मुश्किल नहीं है। और हमारे और आपके लिए तो ये फिर भी ठीक रहता है क्योंकि हमारे पास सिर छिपाने के लिए छत है, लेकिन कई लोग ऐसे हैं दिल्ली एन सी आर में जो कि जिनके पास छत नहीं है सर छिपाने के लिए। ऐसे में प्रशासन की किस तरह की तैयारी, रैन बसेरों को लेकर दावे किए जाते हैं कि पर्याप्त व्यवस्था है, इंतजाम किए गए हैं ऐसे लोगों के लिए जो कि मजबूर हैं, जिनके पास घर नहीं है, तो इसको लेकर क्या तैयारी प्रशासन की नजर आ रही है आपको?
आ, बिल्कुल देखिए अंजलि, आ, ये हर साल होता है। हम देखते हैं कि दिल्ली में या एन सी आर में यहाँ तक कि मामला कोर्ट में भी पहुँच जाता है कि आ, जो रैन बसेरे हैं उनके हालात ठीक नहीं है। आ, बड़ी तादाद में ऐसे लोग हैं जो खुले आ, आ, एक तरीके से उनके सर पर छत नहीं है और सड़क पर ही वो रात गुजारने को मजबूर है। ठिठुरती हुई तस्वीरें हम देखते हैं लोगों की टेलीविज़न पर भी अलग अलग लगातार नज़र आती है।
हम्म
तो हर साल दावे तो ज़रूर किए जाते हैं। इस बार भी दिल्ली जो सरकार है, केजरीवाल की सरकार या Uttar Pradesh की सरकार, नोएडा और दूसरे इलाकों में भी तमाम तरह के दावे कर रही है।
हम्म
उम्मीद ये करनी चाहिए कि यकीनन काम भी उसी तरह से किया जा रहा होगा जिस तरह से दावे हो रहे हैं, और इस बार उस तरह की तस्वीर सामने नहीं आएगी। लेकिन एक चुनौती ज़रूर रहती है क्योंकि बहुत बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है जो बाहर से आते हैं, दिल्ली में भी या गाज़ियाबाद या नोएडा में वो लोग रहते हैं।
उनके पास अपने घर नहीं होते या तो रैन बसेरों में कहीं ना कहीं वहाँ ठहरने की कोशिश करते हैं। और कई जगहों पर इस तरह से भी होता है, नोएडा में भी नज़र आता है और दिल्ली में भी कि जो ऐसे रैन बसेरे बनाए गए हैं जहाँ रात के वक्त लोग जाते हैं वो पूरी तरह से भर जाते हैं।
हम्म
तो यकीनन चुनौती प्रशासन के लिए भी, सरकार के लिए भी होती है कि वो इस तरह का इंतज़ाम करे कि तमाम जो लोग हैं वो उसमें जा सके, रह सके और किसी से ठंड किसी की भी ठंड की वजह से मौत ना हो। तो ये हर साल की एक चुनौती, एक चैलेंज रहता है। उम्मीद यही करनी चाहिए कि इस बार सरकार ने जिस तरह के दावे कर रही है वो तैयारियां पूरी है, क्योंकि आने वाले दिनों में उसका असर <clears throat> यह कहे कि ये चीज़ देखने को मिलेगी कि तैयारियां पूरी कितनी है, आ, क्योंकि हम भी लगातार आ, इस तरह की चीज़ें देखते हैं आ, दिल्ली में भी, नोएडा में भी, कि वादे तो होते हैं लेकिन उस तरह से अमल नहीं होता।
हम्म जी हाँ। हम्म
तो बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है यकीनन जनवरी और दिसंबर में जो लोग रैन बसेरों में अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं रात के वक्त, हालांकि उनको चाहे कंबल देने का मामला हो, अलग अलग जो सामाजिक संस्थाएं हैं या और जो लोग हैं इस तरह से कोशिश करते हैं कि, कि किसी की मौत ठंड की वजह से ना हो।
हम्म हम्म हम्म
फिर भी हमारे सामने हर साल आंकड़े इस तरह के आते हैं कि ठंड की वजह से लोगों की मौत हो गई और उनको जो इंतज़ाम होने चाहिए थे।
जी बिल्कुल, तैयारी अभी से कर लेनी चाहिए सरकार को, प्रशासन को, कि इस बार इस तरह के मामले कम से कम कम देखने को मिले। हमारे साथ नोएडा से पवन भी जुड़े हुए हैं। पवन, अगर मैं घाटी की बात करूं कश्मीर की, तो पिछले साठ सालों का रिकॉर्ड अभी तक टूट चुका है नवंबर के महीने में घाटी में बर्फबारी और बारिश का। तो क्या रिकॉर्ड तोड़ ठंड इस बार दिल्ली एन सी आर में भी देखने को मिलेगी? मौसम विभाग के वैज्ञानिकों का क्या कहना है और अभी की मौजूदा तस्वीरें भी दिखाइए आप।
आ, बिल्कुल, देखिए सबसे बड़ी बात है कि अगर घाटी में बर्फबारी हुई है और वहाँ पर रिकॉर्ड टूटा है तो मैं आपको तस्वीरें साफ दिखाऊंगा कि लोग चलते फिरते नजर आ रहे हैं, यानी इसका मतलब है स्वेटर और जो जैकेट है, टोपियां हैं, वो निकल के आ गई हैं सामने। आप देखिए कि आगे कुछ लोग मेरे जाते हुए दिखाई दे रहे होंगे कैमरे में।
हम्म
इनको देखकर ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि जो जैकेट, कंबल और टोपियां हैं वो बाहर आ गई हैं, यानी जो तेज़ चलने वाली हवाएं हैं, जो ठंड में ठंड में आ, आ, जो ठंड का एहसास कराती हैं हवाएं, वो हवाएं कहीं ना कहीं आ, लोगों को आ, पूरी तरीके से अब उन्हें आ, परेशान कर रही हैं। यानी कि अगर वहाँ पर बर्फबारी हुई है तो यहाँ पर उसका असर कहीं ना कहीं साफ देखा जा रहा है। और साफ देखने का मतलब ये है कि लोगों ने अपने जो मफलर्स थे, अपनी टोपियां थी, अपने जैकेट थे, उन्हें बाहर निकालना शुरू कर दिया है। और इस तस्वीरों ने साफ कर दिया है कि कहीं ना कहीं आज अगर और अच्छी खासी बारिश होती है नोएडा एन सी आर में तो वो सीधे ठंड को बढ़ाएगी और पारे को बिल्कुल कम कर देगी। जी
हम्म बिल्कुल, मेरे साथ Dehradun से कुलदीप भी जुड़े हमारे संवाददाता। कुलदीप, क्योंकि देखिए जो पहाड़ी राज्य हैं वही तय करते हैं मौसम मैदानी इलाकों में कैसा रहने वाला है, और अभी तो मौसम शुरुआत होगी दिसंबर जनवरी में, क्रिसमस आएगा, नया साल आएगा, पर्यटक बहुत ज्यादा बड़ी संख्या में पहुंचते हैं Uttarakhand में, तो मैनेजमेंट किस तरह से रहने वाला है, इसको लेकर क्या तैयारी? क्योंकि पिछले बार सीजन्स में हमने देखा है कि पार्किंग की खासी समस्या रहती है वहां पर, और अगर गरीब लोगों की बात करें जो कि बेसहारा है, जिनके पास घर और छत नहीं है, उनके लिए अलाव की किस तरह की व्यवस्था और रैन बसेरों का क्या तैयारी इसकी इसको लेकर नजर आ रही है सरकार और प्रशासन की?
देखिए, हिमालय राज्य Uttarakhand की बात करें तो Uttarakhand के लिए ये जो मौसम होता है, खासतौर से Uttarakhand में पर्यटन जो है वो एक मुख्य जरिया है लोगों की आय का। बहुत सारे लोग पर्यटन के व्यवसाय से जुड़े हुए हैं, तो उन्हें इस मौसम का बेसब्री से इंतजार रहता है कि अगर पहाड़ों में बर्फबारी हो रही है और अच्छी बर्फ होती है, यहाँ का मौसम सुहावना होता है और यहाँ की वादियाँ, यहाँ की फिजाएं बेहद खूबसूरत उस दौरान होती हैं, तो देश के अलग अलग कोनों से जो पर्यटक है, टूरिस्ट है और यहाँ तक कि फॉरेन टू फॉरेनर्स भी यहाँ पर आते हैं। Uttarakhand के अलग अलग हिस्सों में वो जाते हैं, हर्षिल से लेकर तमाम सारी जगह वो इस मौसम का मजा उठाने, इस मौसम का लुत्फ उठाने के लिए वो आते हैं। तो ऐसे में व्यवसायियों के लिए तो ये बहुत अच्छा मौसम है और Uttarakhand क्योंकि पर्यटन एक तरीके से रीढ़ है यहाँ पर आर्थिकी की, तो यहाँ के लोगों के चेहरे भी खिलते हैं, मुश्किलें ज़रूर बढ़ती हैं, लेकिन पर्यटन के लिहाज से अगर हम बात करें तो मौसम बेहद अच्छा होता है, बर्फबारी होती है और इन वादियों का लुत्फ उठाने के लिए लोग देश के अलग अलग हिस्से से आते हैं। जहां तक तैयारियों की बात है, निश्चित तौर पर सरकार, क्योंकि अगर इसे पर्यटन प्रदेश बनाने की दिशा में सरकार कोशिशें कर रही है, सरकार दावे कर रही है, तो सरकार को इस तरह के इंतजामात भी करने होंगे कि जो भी पर्यटक यहाँ इस मौसम में आए उन्हें एक अच्छा अनुभव हो, उन्हें एक अच्छा एक्सपीरियंस हो, उन्हें किसी भी तरह की दिक्कतें न हो। बिल्कुल आपने सही कहा कि पिछली बार गर्मियों में जिस तरीके से टूरिस्ट सीजन के दौरान, चारधाम यात्रा के दौरान ट्रैफिक की बड़ी समस्या देखने को मिली थी, उस हिसाब से तैयारी करनी होगी, चाहे वो पुलिस प्रशासन को, जिला प्रशासन को, टूरिज्म डिपार्टमेंट को या जो भी डिपार्टमेंट पूरी तरीके से टूरिज्म सेक्टर में इन्वॉल्व रहते हैं, उन्हें पूरी तैयारियां करनी होंगी कि जो पर्यटक Uttarakhand आए वो एक अच्छा अनुभव लेकर जाए, ताकि जितने भी और पर्यटक हुए उनके बीच में एक अच्छा मैसेज Uttarakhand को लेकर जाए, ताकि पर्यटन प्रदेश का जो एक सपना देखा जा रहा है वो पूरा हो और जो यहाँ के लोगों की आर्थिकी है वो भी और मजबूत हो सके। जहां तक नगर निगम की बात करें, अलाव की बात करें मैदानी क्षेत्रों में, तो वो जिम्मा वो जिम्मेदारी नगर निगम या नगर पालिकाओं की जो भी इसके अंतर्गत क्षेत्र आते हैं उनकी होती है। तो ऐसे में नगर निगम को भी अभी व्यवस्था करनी होगी। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो निराश्रित होते हैं या जिनके ऊपर छत नहीं होती, जिनके सर में छत नहीं होती है, तो उनके लिए रैन बसेरों में इंतजामात करने होते हैं। दावे तो किए जाते हैं, लेकिन अब ये देखने में आएगा कि नगर निगम के जो दावे हैं वो दावे कितने हकीकत में धरातल पर खरे उतरते हैं।
हम्म
अलाव की व्यवस्था करनी होगी। हालांकि पिछली बार अलाव की व्यवस्था हुई थी, कुछ दिक्कतें रैन बसेरों में जरूर शुरुआती दौर में आई थी, लेकिन अब देखना होगा कि नगर निगम क्या तैयारी करता है।
जी हम्म
दूसरा, सामाजिक सेवा से जुड़े हुए कुछ संस्थान भी रहते हैं जो कि इस तरीके से लोगों की मदद करते हैं, जो गरीब रहते हैं, जिनके पास न तो सर छुपाने के लिए छत है, न सर ना उनके पास पहनने के लिए कपड़े हैं, तो तन ढकने के लिए उन्हें सर्दियों में गर्म कंबल भी चाहिए।
हम्म जी हम्म
तो ऐसे में वो संस्थाएं भी आगे आती है, लेकिन सबसे बड़ी जिम्मेदारी सरकार और नगर निगम की है। ये देखना होगा कि किस तरह के उनके इंतजाम रहते हैं।
बिल्कुल
जी।
बिल्कुल। और ये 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 सवाल मैं पवन से भी करना चाहूंगी कि नगर निगम की तैयारी किस तरह की होनी चाहिए, चूंकि वादे और दावे किए जाते हैं लेकिन अभी वक्त है इस पर काम करने का। मौसम ने देखिए मिजाज पूरी तरह से बदल दिया है और कड़ाके की ठंड अब दिसंबर की शुरुआती तौर पर मौसम विभाग का कहना है कि पड़नी शुरू हो जाएगी। ऐसे में क्या व्यवस्था और तैयारी होनी चाहिए?
आ, बिल्कुल, देखिए अगर गौतम बुद्ध नगर की बात करें तो यहाँ पर नगर निगम नहीं है, यहाँ पर है आ, जिला प्रशासन और डी एम ही यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव पावर रखते हैं और वही सारी व्यवस्था करते हैं। तो अभी फ़िलहाल ठंड ने जिस तरीके से बीते दो दिन से करवट ली ली है और आज जिस तरीके से पारा गिरना शुरू हुआ है, तो ये आ, आ, जिला प्रशासन की अब आ, पहल करने की कोशिश होगी कि कैसे वो पूरा सिस्टम को मैनेज करे, अलाव के लिए कहाँ कहाँ से जगहों को सुनिश्चित किया जाए, रैन बसेरे कहाँ कहाँ बनाए जाए, इन सभी को बनाना शुरू करना आ, करने की तैयारी जो है प्रशासन अब करना शुरू करेगा, क्योंकि प्रशासन को भी ये उम्मीद नहीं थी कि अचानक मौसम इस तरीके से करवट लेगा।
हम्म
अभी कुछ दिनों पहले तक तो स्मॉग की समस्या से सभी जूझ रहे थे, पॉल्यूशन से जूझ रहे थे, अब अचानक आई ठंड के बाद जो तैयारियां हैं वो कहीं ना कहीं आज से शुरू हो जाएंगी और आज से आ, ये भी कोशिश की जाएगी कि नोएडा में, गौतम बुद्ध नगर में वो सभी स्थान चिन्हित किए जाएं, वो सभी जगहें चिन्हित किए जाएं जहां पर अलाव जलाने की ज़रूरत है या रैन बसेरों की ज़रूरत है।
हम्म
तो आने वाले समय में जल्द ही गौतम बुद्ध नगर से जो तस्वीर है वो क्लियर हो जाएगी कि किस तरीके से जिला प्रशासन यहां पर लगने वाले अलाव और रैन बसेरों की व्यवस्था करने जा रहा है।
जी
जी।
चलिए, बहुत शुक्रिया आपका शोएब, पवन और कुलदीप हमारे साथ जुड़ने के लिए और मौसम के बारे में और ज्यादा जानकारी देने के लिए। तो देखिए मौसम का मिजाज पूरे तरीके से बदल चुका है और पूर्वानुमान है ये मौसम विभाग का कि दिसंबर के जो शुरुआती हफ्ता होगा, जो शुरुआती दिन होंगे, उसी से शुरुआत हो जाएगी, कड़ाके की ठंड पड़ने लगेगी। जरूरत है तैयारी अपने स्तर से सभी लोगों को करने की। और चलिए इसी के साथ।